हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल the divine tarot में। सो, आज जो रीडिंग करने जा रही हूँ ये है साल 2024 का आप लोगों का राशिफल, जिसमें हम देखेंगे आपकी राशि के अनुसार क्या एक्सपेक्टेड है ओवरऑल इस साल में। आप लोगों की लव लाइफ हो, आपका करियर हो, फाइनेंस हो, स्टूडेंट्स हो, हेल्थ हो, ओवरऑल सारी एनर्जीज को हम लोग क्रॉस चेक करने वाले हैं। ध्यान रखना इस रीडिंग को आप जो है मून साइन, चंद्र राशि, लग्न राशि, राइजिंग साइन, स्टार साइन या आप अपने जो है वीनस साइन या डेट ऑफ बर्थ जैसे चाहें वैसे देख सकते हैं। यदि आपको अपनी राशि पता ही नहीं है, आप बहुत कंफ्यूज है अपनी राशि को लेकर, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक करें। मैंने आप लोगों के लिए एक समराइज करके चीज़ें रखी हुई हैं जिससे आप थोड़ा बहुत आइडिया लगा सकते हैं कि आपकी राशि कौन सी हो सकती है। ध्यान रखना दोस्तों, मैं बता देती हूँ, एस्ट्रोलॉजी रीडिंग हो, tarot reading हो, सभी रीडिंग्स जनरल होती है। चाहे कोई भी एस्ट्रोलॉजर एस्ट्रोलॉजर रीडिंग करता है वो सब जनरल करते हैं। जनरल क्यों कहा जाता है? क्योंकि वो आपका कुंडली जो आप लोगों का एनालिसिस किया जाता है, कुंडली का विश्लेषण, उसमें काफ़ी कुछ पता चलता है कि आपके ग्रह नक्षत्र कौन सी दशा में है, कौन सी जगह पर बैठे हुए हैं। इसलिए चाहे कोई एस्ट्रोलॉजर हो, चाहे वैदिक हो, शास्त्र हो, कोई केपी कर रहा हो, न्यूमरोलॉजी कर रहा हो, सभी चीज़ें जनरल होती हैं। ठीक है, तो मैं ये जनरल बेस्ड रीडिंग करूंगी आप लोगों के लिए एक एक राशि के अनुसार। आप लोगों को पसंद आए आप लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। कोई अन्य जानकारी चाहिए, व्हाट्सअप हो, इंस्टाग्राम हो, फेसबुक हो, कोई भी अकाउंट रिलेटेड, मेरे मेंबरशिप के रिलेटेड सभी डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और स्क्रीन पे मिल जाती है। चाहे वो ब्रेसलेट बनवाना हो उसकी भी डिटेल्स सामने आप लोगों के लिए स्क्रीन में मिल जाएगी। ठीक है, मैं एक एक करके आप लोगों के लिए वीडियो पोस्ट करने जा रही हूँ। नो कॉन्टैक्ट वालों के लिए साल 2024 का एक स्पेशल जो है वीडियो आने वाला है बहुत जल्द राशिफल के अनुसार, तो आप लोग चैनल पे बने रहे और जितना हो सके शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बहुत सारा प्यार दे। ठीक है, सो एक एक करके रीडिंग पोस्ट कर रही हूँ, शुरू करते हैं। सो, अब बारी है कन्या राशि यानी कि VIRGO राशि की। देखेंगे साल 2024 में कन्या राशि वालों के लिए क्या एक्सपेक्टेड है ओवरऑल। यूनिवर्स मुझे बताएं ओवरऑल क्या एक्सपेक्टेड है कन्या राशि वालों के लिए साल 2024 में। Eight of cups, three of pentacles, king of wands, page of cups, high priestess, king of swords, nine of swords, two of pentacles, knight of cups, five of pentacles, devil, eight of swords, bottom of the deck page of pentacles. एक और डेक ओपन कर रही हूँ। यूनिवर्स मुझे बताएं VIRGO राशि वालों के लिए क्या एक्सपेक्टेड है साल 2024 में overall. Going with the flow, flowering, fighting, transformation, participation, understanding. Astrologically भी देख लेते हैं, यूनिवर्स मुझे बताएं कन्या राशि वालों के लिए साल 2024 में क्या एक्सपेक्टेड है overall.
Juno, Aquarius, Neptune. Okay, so Virgo राशि वालों, सबसे पहले करियर की बात कर लेती हूँ। करियर में कैसा रहेगा ये साल आपके लिए? ये साल करियर में आप कोई नया जॉब ज्वाइन कर सकते हैं, स्पेशली अगर जॉब वालों के लिए मैं बताऊं तो कोई न्यू जॉब ज्वाइन हो सकता है इस साल। और ये जॉब काफ़ी क्रिएटिव होगा, कोई क्रिएटिव फील्ड में आप जाते हुए, कोई एचआर भी हो सकते हैं, कंसल्टेशन में हो सकते हैं, टीचिंग फील्ड में जा सकते हैं, या कोई क्रिएटिव फील्ड में आप जाएंगे, आर्टिस्टिक चीज़ों में आप ज़्यादा जाते हुए नजर आ रहे हैं, digital marketing, social media, influencer, किसी तरीके की गुरु वाली एनर्जी आप में से ज़्यादा आती हुई नजर आ रही है। ज्ञान बहुत बटोरेंगे, बहुत ज़्यादा ज्ञान और नॉलेज लेंगे। अब ये किसी सीनियर से मिलता नजर आएगा या किसी न किसी से आपको बहुत ज़्यादा नॉलेज जो है मिलता नजर आ रहा है, ऐसी एनर्जी मुझे दिखाई दे रही है। न्यू जॉब मिल सकती है और अगर आपकी पुरानी कोई जॉब है तो उसमें आपको टीम वर्क बहुत अच्छा मिलेगा, लाइक कलीग्स बहुत सपोर्ट करेंगे, आसपास के लोग सपोर्टिव हो जाएंगे, लोगों की काइंडनेस आपके लिए बहुत अच्छी रहेगी, सपोर्ट काफ़ी मिलेगा आपको। सपोर्ट यहाँ पर, अब ये सपोर्ट आपको फैमिली से हो सकता है या फ्रेंड से हो सकता है मिले, लेकिन सपोर्ट मिलता हुआ नज़र ज़रूर आ रहा है। यहाँ पर आपके जीवन में मुझे क्लियरली फाइनेंशियल लेवल पे अगर मैं बिजनेस में भी देखूँ तो चीज़ें बहुत क्रिएटिव होंगी। आप काफ़ी क्रिएटिव होते हुए नजर आ रहे हो, बेसिकली आप काफ़ी क्रिएटिव होंगे, आप लोगों के लिए काइंड ऑफ इंस्पिरेशन बनेंगे, लोग आपको काफ़ी पसंद करेंगे। लोगों से मुझे याद आया, पब्लिक इमेज कैसी रहेगी आपकी? देखो यार, सरकारी नौकरी पहले तो ढूंढ रहे हो तो इस साल डेफिनेटली स्ट्रगल है। सरकारी नौकरी आसानी से नहीं मिलने वाली इस साल, मैं क्लियरली बोल रही हूँ, ऐसा नहीं नहीं मिलेगी, संघर्ष ज़्यादा करना पड़ेगा, खर्चा भी बहुत हो जाएगा आपका। इस साल सरकारी नौकरी के लिए आप खर्चा बहुत करेंगे, एक्सपेंसेस बहुत होंगे या मन में स्ट्रेस बहुत होगा। इस तरीके की एनर्जी है जहाँ पर पढ़ने की जहाँ बात आए या किसी तरीके के अगर मैं कोई बड़े पद की देखूँ बात करूँ तो डेफिनेटली थोड़े से स्ट्रगल्स रहेंगे। पब्लिक इमेज आपकी थोड़ी गड़बड़ाएगी इस साल। पब्लिक इमेज यानी कि ऐसे तो आप अपने जॉब वॉब कर रहे हैं, वहाँ पे तो लोग पसंद करेंगे, सपोर्ट करेंगे, लेकिन अगर मैं ओवरऑल कहूँ तो लोग आपके पीठ पीछे बातें बहुत करते नजर आएंगे, यानी कि लोग आप पे विश्वास नहीं करेंगे, लोग आपको ट्रस्टवर्दी नहीं मानेंगे। हर कोई आपके पीठ पीछे ना आपकी बुराई या आपके लिए गॉसिप करता नजर आएगा। चाहे जो लोग आपके साथ खड़े हैं वो भी आपके पीठ पीछे आपके अगेंस्ट ही बात करते नजर आएंगे। यहाँ पर मुझे क्लियरली दिख रहा है कि पब्लिक इमेज आपकी अच्छी नहीं होगी इस साल। इस साल हर कोई आप में से कोई ना कोई दोष या कोई ना कोई फॉल्ट्स निकालते नजर आएंगे। आप चाहे अच्छा भी कर लें, आप चाहे कितना दान धर्म भी कर लें, पर कोई ना कोई आपके अंदर से जो है लोग शिकायतें ढूंढ ही लेंगे। स्टूडेंट्स के लिए अगर मैं बताऊं, फाइनेंसेस अगर मैं कहूँ तो अच्छे हैं, बट मुझे लग रहा है कि ज़्यादा बेहतर जो आप ढूंढ रहे हो वो अपॉर्चुनिटीज़ इस साल लाइक इतनी अच्छी नहीं होगी, पर हाँ आप अभी जिस स्थिति में हैं उससे आपको मैं कहूँगी दस परसेंट या बीस परसेंट डेफिनेटली ग्रो करेंगे आप। प्रमोशन होगी कि नहीं होगी, इस साल प्रमोशन होने के चांसेस हैं, ग्रो करेंगे, सैलरी या इंक्रीमेंट हो सकता है, प्रोजेक्ट्स प्रेजेंटेशन अच्छे पूरे होंगे।
और आप स्टूडियस भी हो रहे हैं तो नई नई चीज़ें आप स्टडी करते नजर आएंगे, नई नई चीज़ें सीखते नजर आएंगे। लेकिन हाँ, लोगों को डेफिनेटली आपसे प्रॉब्लम होगी, पीठ पीछे आपसे आपके लिए बात करेंगे। उसका रीज़न कहीं ना कहीं आपका गुस्सा या आपका किसी के लिए लाइक कुछ बात करना या कोई ना कोई गॉसिप करना, किसी के बारे में आप कुछ बोल देंगे, आप जो भी बोलेंगे बिना वजह कोई ना कोई पॉइंट निकल ही आएगा, बिना वजह लोग आपको गलत ही समझेंगे, पर उससे आपको कुछ हार्म नहीं होने वाला है बेसिकली। अगर स्टूडेंट्स की मैं बात करूँ तो स्टूडेंट्स के लिए साल अच्छा है, बट थोड़ा सा आप डिस्ट्रैक्ट होंगे, आप अपनी लव लाइफ वगैरह पे ध्यान, ज़्यादा ध्यान देंगे। Let's say love में कोई है नहीं तो कहीं ना कहीं प्यार की खोज में नजर आएंगे, फ्लर्टिशियस एनर्जी रहेंगी, सोशल मीडिया पे या कहीं एक्टिव हो जाएंगे, डिस्ट्रैक्ट बहुत होंगे इस साल आप, बहुत ज़्यादा। कहीं ना कहीं एग्जाम्स के रिजल्ट तो अच्छे आ रहे हैं, आपके फेवर में आ रहे हैं, रिवॉर्ड्स रिसीव होगा, बट डेडिकेशन रिक्वायर्ड है। आपको इस साल डेडिकेटेड होने की ज़रूरत है, थोड़ी सी डिसिप्लिन होने की ज़रूरत है। इस साल मन बार बार भटकेगा, पढ़ने ही बैठेंगे, यदि नोटिस करेंगे सडनली कोई ना कोई let's say life में कोई है तो वो व्यक्ति आपको डाइवर्ट करेगा, किसी न किसी बहाने बुलाएगा, कहीं घूमने के लिए ले जाएगा, या आप उस इंसान के बारे में या तो ज़रूरत से ज़्यादा सोचना शुरू कर देंगे। यहाँ पे मन में भटकाव बहुत रहेगा या बिना वजह कहीं घूमने फिरने निकल जाएंगे, भटकेंगे बहुत इस साल पढ़ाई में। पढ़ाई में सफलता मिलेगी, अगर आप किसी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हो सफलता ज़रूर मिलेगी, आपके मेहनत के दम पर ही मिलेगी, लेकिन डिस्ट्रैक्शन बहुत रहेगा आपके आसपास। इस साल मुझे कहीं ना कहीं दिख रहा है कि आप बार बार जो है डिस्ट्रैक्ट होंगे। इस साल आ, मैं कहूँगी कि आप जो है अपने इमोशंस पे कंट्रोल करने का ज़्यादा प्रयास प्रयास करें, इमोशन और कम्युनिकेशन दोनों पे सोच समझ कर बात करें और इमोशनली सोच सोच समझ कर ही किसी के साथ लाइक किसी पे ट्रस्ट करें या किसी के साथ आगे बढ़ें। जल्दी ट्रस्ट कर रहे हैं, जल्दी हर्ट हो रहे हैं, ऐसी एनर्जी मुझे ज़्यादा दिख रही है। इस साल डे ड्रीमिंग ज़्यादा करेंगे, ख्याली पुलाव ज़्यादा बना रहे हैं, सोच विचार बिना वजह के बहुत ज़्यादा है, बिना वजह ख्याली पुलाव बनाएंगे, इल्यूजन में बने रहेंगे। भ्रमित दुनिया से थोड़ा बाहर निकलने की ज़रूरत है इस साल, थोड़ा भ्रमित दुनिया से बाहर निकले, बिना वजह के ख्याली पुलाव ना बनाएं। आप में से कुछ लोग नए घर को खरीदने के बारे में सोच विचार करेंगे, इतना सोचेंगे इतना सोचेंगे कि जो काम करना है, जो सेविंग करनी है उस पर ध्यान देंगे ही नहीं। घर खरीदना है लेकिन सेविंग करनी है उसके बारे में सोचेंगे ही नहीं। घर बनाना है या इस लाइक इस तरीके की एनर्जी है जहाँ पर आप प्लान ज़रूर कर रहे हैं कि एक दिन घर बनाना है, लेकिन उसके लिए सेविंग्स पे आपका फोकस ज़ीरो रहेगा। तो थोड़ा सेविंग्स पे भी ध्यान दोगे तो आपका घर बन सकता है, आप घर खरीदेंगे फिर उसके बाद ही। इस साल कहीं ना कहीं परिश्रम होगा। इस साल आप प्रॉपर्टी बाय करते नज़र नहीं आ रहे, एग्जीक्यूट करते हुए नज़र नहीं आ रहे प्लान पे कहीं ना कहीं। हाँ, घर पे घर को लेकर बिना वजह के खर्चे बहुत करेंगे। अगर घर ऑलरेडी खरीदा है तो उसमें खर्चे बहुत करेंगे, उस घर को बनवाने में, उसकी साज सजावट में। Let's say rental भी है, अगर रेंट पे भी हैं तब भी वो उस घर को बहुत सजाने की कोशिश करेंगे, उस पर बहुत खर्चा कर लेंगे, जो थोड़ा सा आपके लिए सही नहीं होगा, बहुत फिजूली चीज़ें हो जाएंगी। घर परिवार में आप थोड़े बच्चों जैसे नज़र आएंगे, थोड़े से मूडी, थोड़े से मूड स्विंग्स होंगे। मेरी बात मानो वरना तो दफ़ा हो जाओ वाली एनर्जी आप में ज़्यादा देखने को मिलेगी। घर परिवार वाले ऐसे नहीं है कि आपके साथ बुरे होंगे, मिक्स्ड रहेंगे, कहीं उनकी भी गलतियां दस होंगी, लेकिन आपका स्वभाव बच्चों जैसा ज़्यादा देखने को मिलेगा। या बिना वजह ही उनके अगेंस्ट आप बिना वजह ही सोचना शुरू कर दोगे कि हाँ इस इंसान ने मेरे पास अच्छा आया है, अच्छा इस इंसान ने मुझसे दूध मांगा है, ओ लगता है इस इंसान को कुछ मेरे से फ़ायदा निकालना है। वो इंसान नॉर्मली ही आया होगा आपके पास, लेट्स से आपकी मदर आपके फादर आपसे ऐसे ही नॉर्मली बोल रहे हैं कि यार दूध दे दो यहाँ से, तो आप बिना वजह ही ख्याली पुलाव बनाएंगे कि अच्छा ओ मेरे लिए साजिश, उस दूध के बदले मुझसे कुछ तो मांगने वाले हैं, लाइक मतलब ये मुझे कुछ ना कुछ मुझे फ़ायदा निकालने की कोशिश कर रहे हैं। आप बिना वजह ही ख्याली पुलाव बनाएंगे, बिना वजह ही थोड़ा से थॉट्स प्रोसेस में रहेंगे। मैंने कहा ना बच्चों जैसे रहेंगे, बहुत सेंसिटिव। इस साल दुश्मनों की अगर मैं बात करूं तो दुश्मन तो आपके ऊपर हावी होंगे नहीं, कोई इतना ऐसा होगा नहीं कि आपको कोई हार्म करे, बट आपका दिमाग ही आपके लिए दुश्मन बनेगा इस साल। इस साल आपके सोच विचार से आप बिना वजह ही दुश्मन क्रिएट करेंगे। क्लियरली दिख रहा है कि आप अपनी बातों को ना बहुत अलग ढंग से रखेंगे, या बातों को छुपाएंगे, या बातों में किसी तरीके की मैनिपुलेटिव एनर्जी रहेगी। लाइक पूरी तरह सत्य बोलते नजर नहीं आएंगे, सच बोलेंगे ही नहीं, या सच बोलेंगे तो उसको तोड़ मरोड़ कर, जिसके वजह से बिना वजह लोग आपके लाइक आपके पीठ पीछे बात करेंगे, आपके अगेंस्ट हो जाएंगे। लेकिन कोई आपको हार्म करने के बारे में नहीं सोचेगा, या कोई आपको कंपटीशन देने के बारे में नहीं सोचेगा, या किसी का भी विचार ऐसा नहीं होगा कि यार इस इंसान को तो मुझे नीचा दिखाना है। लेकिन आप उस इंसान को एज ए कंपटीशन ज़रूर लेंगे। आपके अंदर वो जेलेसी क्रिएट हो जाएगी, आपके अंदर इनसिक्योरिटी क्रिएट हो जाएगी, जहाँ पर आप सोचेंगे अच्छा तो ये इंसान मेरे ऊपर जाना चाहता है, भाई इसको तो अब हम बताएंगे। <laughs> तो दुश्मनों पे ना तो आली रे आली आता माझी बारी आली या आता तुझी बारी आली वाला एटीट्यूड आपका एक अलग ही लेवल पे रहेगा। बट अच्छा है, ये आपके लिए मोटिवेशन बनेगा, जिसकी वजह से आप अपने काम में और अच्छा परफॉर्म करते नजर आएंगे। लेकिन थोड़ा सा गुस्सा कम करने की ज़रूरत है। इस साल गुस्सा बहुत आ रहा है आपको, गुस्से को थोड़ा सा आपको कंट्रोल करने की ज़रूरत है। हो सके तो आप अपने गले में या आप अपने रिस्ट पे, यहाँ पर नस की एरिया पे आपके लेफ्ट हैंड में हल्दी का थोड़ा सा टीका लगा दें। हल्दी का टीका यहाँ या आप अपने गले के ठीक बीचों बीच लगा सकते हैं। डेली नहाने के बाद विदाउट फेल। दीदी मेंसेस है क्या करें, लगाएं? हाँ लगा सकते हो, प्रेगनेंसी में भी लगा सकते हो। हल्दी का टीका लगा सकते हो गले के बीच में, या अगर गले में प्रॉब्लम है तो यहाँ पर रिस्ट में लगा सकते हो। पीला धागा पहन सकते हो, धागा पहनना मुश्किल है तो ब्रेसलेट बनवा सकते हो अपने लिए। अमित सर को कांटेक्ट करो, बर्थ नंबर्स के हिसाब से बनवाओ। गुस्सा थोड़ा कंट्रोल करने की ज़रूरत है। गुस्से को, शब्दों को सोच समझ कर बात करो, या तो बातचीत अवॉइड करो, और बोल रहे हो तो स्पष्ट भाषा में सच बोलो। घुमा घुमा के बात कर रहे हैं, कहीं ना कहीं लोग आपको लाइक आपके झूठ को, आपकी लाइक किसी तरीके से कुछ बातें आप अगर ऐसे कर रहे हैं तो लोग आपको समझ पा रहे हैं और उनको कहीं ना कहीं आपके पीठ पीछे इसी वजह से प्रॉब्लम हो रही है। आपकी हेल्थ को लेकर उतार चढ़ाव रहेंगे इस साल। अचानक से हेल्थ डाउन होगी, फिर अचानक से ठीक भी हो जाएगी। लाइक चार दिनों का कुछ इशू फिर एकदम से सॉल्व। हेल्थ ज़्यादा मेजर प्रॉब्लम से नहीं गुजरेगी, लेकिन बैकएक की प्रॉब्लम हो सकती है, कमर दर्द की शिकायत, हड्डियों की हड्डियों के रिलेटेड दिक्कत आ सकती है, कमजोरी महसूस हो सकती है। अचानक से ब्लोटिंग होगी, अचानक से आउट हो जाएगी, तो हेल्थ थोड़ी सी ऊपर नीचे रहेगी। साइनस की प्रॉब्लम हो सकती है, सांस लेने की दिक्कत हो सकती है।
अगर मैं आप लोगों की लव लाइफ की बात करूँ तो भाई इस साल लव लाइफ कैसा रहेगा? सबसे पहले लव लाइफ में अफेयर वालों की बात कर लेती हूँ, जो गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड साथ हैं, लाइक कोई अफेयर है, नो कॉन्टैक्ट वालों के लिए अलग एक रीडिंग बनेगी, राशिफल बनाऊंगी साल भर का, वो अलग से आपको देखने को मिलेगा। लेकिन ये जो है हम ओवरऑल जनरली जो है रोमांटिक लाइफ की बात कर लेते हैं। लव लाइफ कैसी रहेगी? लव लाइफ में ना आप अपने पार्टनर की तरफ बहुत अट्रैक्टेड, बहुत एडिक्टेड रहेंगे, बहुत ज़्यादा एडिक्टेड। आपके जीवन में एडिक्शन और ऑब्सेशन इतना ज़्यादा होगा कि आप थर्ड पार्टी को लेकर भी परेशान होते नजर आएंगे। यस डेफिनेटली आपके पार्टनर आपको आपके साथ तो होंगे ही, आपके साथ होंगे डेफिनेटली, आना जाना, लाइक अगर कहीं ना कहीं मैं देख रही हूँ लव लाइफ में आप दोनों के बीच में आ, कुछ एनर्जी ऐसी ज़रूर रहेगी जहाँ पर आप जो है आ, बहुत स्ट्रांगली उनसे ऑब्सेस्ड या पॉजेसिव रहेंगे, जिसकी वजह से मुझे इस साल चांसेस बहुत स्ट्रांग दिख रहे हैं कि आप किसी गलत क्रियाओं में जा सकते हैं इस साल। इस साल कोई गलत चीज़ें, हथकंडे अपनाने की कोशिश करेंगे, कोई लाइक let's say spell करने की कोशिश करेंगे, कोई काली विद्या में जाने की कोशिश करेंगे, किसी तरीके से बस कोशिश करके अपने पार्टनर को पूरी मुट्ठी में रखने की कोशिश करेंगे। जितनी कोशिश आप उनको मुट्ठी में रखने की कोशिश करेंगे उतना ही आप नोटिस करेंगे आप उनके वजह से बहुत पेन महसूस कर रहे हैं, आप तकलीफ में आ जाएंगे, क्योंकि आप मुट्ठी में उनको करना चाहेंगे, नोटिस करेंगे धीरे धीरे मुट्ठी में आप जा रहे हैं, यानी कि आप उनको अपनी तरफ खिंचाव देने की कोशिश करेंगे, आप कोशिश करेंगे कि वो आपकी तरफ खिंच जाए, आपके बारे में सोचे, डे एंड नाइट आपको मिस करे, पर आपके साथ उल्टा हो जाएगा। सो यस, क्रियाएं ज़रूर मुझे दिखाई दे रही हैं आपकी तरफ से हो सकती है, या आप बहुत सारे काउंसलर्स या tarot रीडर्स को अप्रोच करेंगे। इस साल अगर आपके पार्टनर सिंगल हैं तो चांसेस है उनकी शादी कहीं और हो सकती है, जिससे आप परेशान हो सकते हैं, या उनकी मैरिज अगर कहीं से हो, किसी और से हुई है तो डेफिनेटली उसको लेकर आप इरिटेट होते हुए नजर आएंगे। आपके मन में काफ़ी ज़्यादा उस इंसान को लेकर बहुत ही आप उसके अगेंस्ट खड़े नजर आएंगे। थर्ड पर्सन को लेकर आप बहुत दिमाग ख़राब होगा आपका, इसके वजह से ही आप कुछ गलत चीज़ों में पड़ जाएंगे। क्लियरली मुझे दिख रहा है कि आप उसकी वजह से ही आपका दिमाग एक अलग ही एनर्जी में चला जाएगा। इस साल आप अपने रिश्ते से बार बार मूव ऑन करने की भी कोशिश बहुत करेंगे, अपने रिश्ते को छोड़ अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ने का बहुत प्रयास करेंगे, लेकिन कहीं ना कहीं अपने पार्टनर के पास जो है स्टक हो जाएंगे। पार्टनर से डिस्कनेक्ट होने की कोशिश करेंगे, पार्टनर कोई ना कोई अच्छी अच्छी बातें कर लेगा या कर लेगी, आप फिर वापस से उनके कनेक्शन में आ जाएंगे, जिसकी वजह से आप उन्हें छोड़ भी नहीं पाएंगे। इस साल मैरिटल लाइफ की अगर मैं बात करूँ तो मैरिटल लाइफ वालों आप लोगों के लिए स्ट्रेस ज़रूर बन रहा है। पार्टनर की तरफ से मुझे दिखाई दे रहा है कि उनकी कोई बुरी आदत, उनकी कोई बुरी जो है हरकतें या उनकी हेल्थ को लेकर किसी ना किसी तरीके का स्ट्रेस डेफिनेटली बनता नज़र आ रहा है। इस साल आप अपने पार्टनर को लेकर बहुत परेशान रहेंगे। लव लाइफ में हो तो मैं ओवरऑल एनर्जी में ही देख पा रही हूँ कि आप इरिटेट होते हुए नजर आ रहे हैं। पार्टनर को लेकर आप एग्जॉशन फील करेंगे, स्ट्रेस फील करेंगे, उनके वजह से बार बार रिश्ते को छोड़कर जाने की कोशिश करेंगे। अगर मैरिड है तो इनफैक्ट ये तक चांसेस है कि कोई नया व्यक्ति पसंद आए, जिसकी वजह से आप उस रिश्ते को तोड़ने की कोशिश करेंगे कि नहीं यार ये इंसान के साथ तो मुझे खुश नहीं हो रही, वो नया वाला मेरे साथ सही है, पर वो नया वाला भी प्रॉपर कमिटमेंट देगा नहीं, जिसकी वजह से आप कंफ्यूज हो जाएंगे।
तो इस साल आप बहुत उलझेंगे, आपको अपॉर्चुनिटीज़ भी मिलेंगी, लेकिन आप उलझेंगे कि यार मुझे समझ नहीं आ रहा, रिलेशनशिप्स की वजह से आप एग्जॉस्ट होंगे इस साल। इस साल आप प्यार चाहते हैं और प्यार को लेकर आप बहुत परेशान होंगे। आप समझ ही नहीं पाएंगे कि आप जो सोच रहे हैं वो राइट है या जो हो रहा है वो राइट है। लाइक एक क्लैरिटी मिलने में दिक्कत होगी, जिसकी वजह से मैंने आपको हल्दी का उपाय दिया। पॉसिबल नहीं है हल्दी का धागा पहन लो, हल्दी का धागा पॉसिबल नहीं है, आप एक पीले कलर का छोटा सा टुकड़ा अपनी जेब में रख दो, अपनी पर्स में, अपनी अपनी वॉलेट में रख दो, थर्सडे के दिन पूरा साल रहने दो, उससे भी बहुत फ़ायदा हो जाएगा। उससे आप कहीं ना कहीं खुद को शांत कर पाएंगे। थोड़ा सा मंत्र जाप, पूजा पाठ में स्पिरिचुअलिटी की ओर भी आपको जाने की ज़रूरत है। काली विद्या से ज़्यादा प्योर माइंडसेट की तरफ जाने की ज़रूरत है। अगर प्योर दिशा में गए तो बहुत फ़ायदा हो सकता है, लेकिन अगर काली विद्या में गए तो नुकसान भी बहुत ज़्यादा करेंगे अपना, क्योंकि इस साल आप काली विद्या की ओर ज़्यादा जाते हुए नज़र आ रहे हैं। आपको अगर अपने कंट्रोल कर लिया खुद को तो आपका फ़ायदा बहुत होगा, बहुत ज़्यादा। लाइक आप अपने पूजा पाठ में अपने ईश्वर में बिलीव कर रहे हैं तो आप नोटिस करेंगे कि आपका फ़ायदा बहुत हो रहा है ईश्वर की वजह से। माइंड क्लैरिटी है, पॉजिटिविटी है, पीस ऑफ माइंड है। आप काली विद्या की ओर गए, आप नोटिस करेंगे आपका नुकसान बहुत हो रहा है। जिस इंसान को आप अपनी तरफ खींचने की कोशिश कर रहे हैं वो इंसान आपकी तरफ खींचे ना खींचे, आप उसकी तरफ खींचते हुए ज़्यादा नजर आएंगे। आप उसको लेकर बहुत ज़्यादा डेस्परेट और पागल जैसे फीलिंग ज़्यादा फील कर देंगे। VIRGO राशि वालों, मुझे आप लोगों से कोई दुश्मनी नहीं है, सीरियसली। आप लोग एक बहुत ही लवली प्यारे सोल हो, आप बहुत मीठा बोलते हो, बहुत अच्छा सोचते हो, सबके बारे में बहुत ही बहुत ही लवेबल हो। आपकी लाइफ में कुछ बड़ी इच्छाएं नहीं होती हैं। क्लियरली मुझे दिखता है कि बहुत ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं करते हो, प्यार ही बहुत होता है आप लोगों के लिए। लेकिन कहीं ना कहीं इस साल मुझे ऐसा दिख रहा है कि थोड़ा सा स्ट्रगल ज़रूर बनेगा, आपको गिव अप नहीं करना है। इस साल आप बिना वजह ही अपने अंदर एक एग्जॉशन क्रिएट कर रहे हैं। इस साल जितना हो सके बिजी रहो, आपके कार्य में आपको सफलता मिल रही है, आप अपने काम में बहुत बिजी हो जाओ। आपके काम में बिजी होंगे, आप नोटिस करेंगे आप सोच विचारों से परे हैं, आपकी चीज़ें बेटर हो सकती है। दूसरा, मैं आपको योगा प्रैक्टिस करने के लिए डेफिनेटली एडवाइस दूंगी। ये साल आपको योगा प्रैक्टिस करनी चाहिए। आपके चक्रा बैलेंस होना ज़रूरी है। आपके बॉडी के बहुत सारे चक्रा इम्बैलेंस हो रहे हैं, जिसकी वजह से ही आप एक साथ बहुत सारे ओवर थॉट्स में चले जाते हैं, आप भटक रहे हैं। केतु का इम्पैक्ट आपके ऊपर इस साल बहुत ज़्यादा दिख रहा है। बार बार आप यहाँ वहाँ कुछ और ही थॉट्स में चले जाते हैं। बच्चों को लेकर संतुष्ट रहेंगे, बच्चों को लेकर पीस ऑफ माइंड रहेगा। अगर बच्चे हैं तो बच्चों को लेकर स्ट्रेस फ्री नजर आएंगे, हैप्पी नजर आएंगे, संतुष्ट नजर आएंगे। कंसीव करना चाहते हैं कंसीव भी कर सकते हैं। अगर गुड न्यूज़ चाहिए तो गुड न्यूज़ मिल सकती है। इस साल आ, मैं कहीं ना कहीं देख रही हूँ कि आप लोगों के लिए मिक्स्ड एनर्जी बनेगी। सोच में अगर पॉजिटिविटी आ गई तो ग्रोथ बहुत अच्छी मिल सकती है। सोशल लाइफ की अगर मैं बात करूँ, फैमिली ये फ्रेंड्स को लेकर, तो फ्रेंड्स कहीं ना कहीं आपके फेवर में नज़र नहीं आएंगे। भले आपके साथ उठ बैठ रहे हैं पर वो आपके अगेंस्ट ज़्यादा नज़र आएंगे। आपके पीठ पीछे ही वो आपके अगेंस्ट नज़र आएंगे, या आपके पीठ पीछे ही या आपके साथ होकर भी वो आपको हर्ट करने की कोशिश करेंगे। दोस्त आपके सगे इस साल नहीं होंगे आपके साथ।
दोस्तों को आपसे कोई प्रॉब्लम रहेगी, आपसे किसी तरीके की नाराज़गी बनेगी या वो किसी तरीके से आपको बहुत ही बिना वजह गलत महसूस करेंगे, मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट्स होंगी। तो दोस्तों के साथ उठना बैठना हो रहा है, लेकिन दोस्त बिना वजह ही मिसअंडरस्टैंड करेंगे आपको, बिना वजह ही आपको लेकर थोड़ा सा गलतफहमी पैदा करेंगे। सोशल लाइफ रहेगी, लेकिन आप ज़्यादा इन्वॉल्व मत हो फ्रेंड्स के साथ तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। इस साल आप अपनी ज़िंदगी के एक ऐसे स्टेज पे होंगे जहाँ पे आपको बहुत कुछ सीखना है और समझना है। अपनी लाइफ में जो लर्निंग्स आप ले सकते हो उस लर्निंग पे बहुत ज़्यादा फोकस करो। नई नई चीज़ों को सीखने और पढ़ने में ज़्यादा फोकस करो, आपको बहुत फ़ायदा हो सकता है उससे। चलो अब छोटा मोटा समराइज़ कर लेते हैं आपके बारे में। अच्छा, सिंगल्स जो मैरिज के लिए ट्राई कर रहे हैं, मैं कहूँगी थोड़ी ज़्यादा एफर्ट डालनी पड़ेगी तब जाके कहीं संभावनाएं बनेगी, नहीं तो आपको बोलूँगी स्किप करो, नेक्स्ट ईयर आप ट्राई कर सकते हैं 2025 में। बट आपको खाई है तो आपको थोड़ा एफर्ट करना पड़ेगा, किसी तरीके की रिचुअल्स और पूजा पाठ करनी पड़ेगी। कुंडली विश्लेषण से ज़्यादा आप लोगों को आइडिया लग जाएगा। हर किसी के लिए सेम एनर्जीज नहीं होती है, समझो इस बात को। कुंडली विश्लेषण से पता चल जाता है कि कई कई बार आपकी शादी सेम ईयर में हो जाती है। जिस तरह लाइक बोलते हैं ना, जिस तरह tarot reading कलेक्टिव होती है, टाइमलेस होती है, उस तरह एस्ट्रोलॉजी रीडिंग्स भी हमेशा से जनरल रही हैं। बस ये आपको कोई ज्योतिष या कोई पंडित इतना ये बारे में बताते नहीं है, ठीक है। तो ये कुंडली विश्लेषण से ही ज़्यादा पता चलता है, तो उस आपकी कुंडली से ही पता चलेगा। आप कंसल्टेशन करवा सकते हैं मुझसे या किसी भी और से, जिससे आपको आइडिया लग जाए। समराइज कर लेते हैं, going with the flow, flow के साथ आगे बढ़ते रहें, आपकी लाइफ में पॉजिटिविटी ज़रूर आ सकती है। इस साल कहीं ना कहीं आप अपनी ज़िंदगी में ग्रो करेंगे, क्रिएटिव होंगे, लोगों का सपोर्ट मिलेगा। आप भी बहुत केयरिंग लविंग हैं, बच्चों को लेकर संतुष्ट रहेंगे, बच्चों को लेकर स्ट्रेस खत्म हो जाएगा कहीं ना कहीं। अपने अंदर जो है बहुत ज़्यादा पॉजिटिव ऊर्जा लाने का प्रयास करेंगे तो आप फ्लावर के जैसे चमकते नजर आएंगे। इस साल आपके लिए फाइट्स बनेगी, कहीं ना कहीं स्ट्रगल्स बनेंगे, डिफिकल्टीज क्रिएट होंगी, कहीं ना कहीं आप एक कम्पिटिटिव स्टेट का सामना करेंगे या लोग पीठ पीछे बिना वजह ही आपको as a competitive personality feel करेंगे, और या बिना वजह आप ही अपने आप के लिए बोलते हैं ना, ये सोच विचार रखेंगे, अच्छा ये मेरा दुश्मन है, ये मेरा दुश्मन है। आपको बस ये फाइटिंग एनर्जी से निकलकर प्यार से, बोलते हैं ना वो आ, महात्मा गांधी वाली एनर्जी है ना, कोई एक थप्पड़ मारे तो दूसरा गाल दे दो, तो दूसरा गाल मत दो, लेकिन प्यार से रहने की कोशिश करो, चीज़ें आपके लिए बैलेंस हो सकती हैं। ये समझ लो कि समय आपके फेवर में नहीं है, आप उठ पे बैठे रहोगे तो आपको डॉग बोलते हैं ना कुत्ता काट लेगा। इससे बेटर आप जो है थोड़ा सा ग्राउंडेड रहो, ग्रेटफुल रहो, ग्रैटिट्यूड करो, भगवान का डेली नाम लो, भगवान का जो है मंत्र जाप करो, खुद को स्पिरिचुअल पर्सन बनाओ, डेविल नहीं। इस साल आप डेविल भी बन सकते हो, इस साल आप स्पिरिचुअल भी बन सकते हो। आपको डिसाइड करना है आप साधु बनना चाहते हो या आप शैतान बनना चाहते हो। ये साल आपकी एक अलग ऊर्जा को रिप्रेजेंट करेगा, ठीक है। साधु बन गए तो फ़ायदा ज़्यादा है। इस साल आपकी ट्रांसफॉर्मेशन होगी, जैसे कि मैंने पहले ही कहा, साधु या शैतान किसी एक भेज में आप पैर रखेंगे। पार्टिसिपेशन, यस डेफिनेटली आपके जीवन में कुछ लोग आपका फ़ायदा फ़ायदा भी करेंगे, सपोर्टिव भी रहेंगे, किसी का योगदान भी मिलेगा। इस साल आप बहुत सारी अपनी लाइफ की अंडरस्टैंडिंग से गुजरेंगे, आप बहुत सारी चीज़ों से, बहुत सारी रियलाइजेशन से भी गुजरेंगे, आप इल्यूजन से भी बाहर निकलने के लगभग साल के एंड तक आप भ्रमित दुनिया से बाहर निकलेंगे। बहुत सारी क्लैरिटी आपको मिल सकती है। चीज़ों को और सामने वालों को समझने की कोशिश करें, सामने वालों से कम्युनिकेट कर रहे हैं तो आप सामने वाले को ज़्यादा सुनें, अपनी बात कम रखें, ठीक है। यहाँ पे एस्ट्रोलॉजिकल लेवल पे अगर मैं कहूँ तो इस साल आपके जीवन में क्लियरली मुझे दिखाई दे रहा है कि पार्टनर को लेकर आप बहुत ज़्यादा ऑब्सेस्ड या बहुत ज़्यादा कनेक्टेड फील करने की कोशिश करेंगे, आप उनको लेकर बहुत प्यार महसूस करेंगे, लेकिन उन्हीं की वजह से थोड़ा सा स्ट्रगल इस साल आपको फील होगा, जहाँ पर आप स्टक फील करेंगे। इस साल कोई कुछ लोगों के लिए मैं ये भी बोलूँगी कि कुछ लोगों के लिए न्यू अपॉर्चुनिटी एक्सपेक्टेड है, न्यू अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, कोई न्यू व्यक्ति आपके जीवन में आ सकता है। अगर आप ट्राई करेंगे डेफिनेटली कोई न्यू व्यक्ति और अच्छा पार्टनर आपकी लाइफ में आ सकता है। इस साल एनर्जी में इमोशन ज़्यादा है, आप इमोशनली ज़्यादा सोचते नजर आएंगे और नेपच्यून की एनर्जी डेफिनेटली आपको जो है थोड़ा सा एक अलग ही सोच विचार में डाल देगी। जो चीज़ें हैं एग्जिस्ट भी नहीं करती, आप उसके बारे में भी बिना वजह सोचते नजर आएंगे। लाइक एक होता है ना कि बिना वजह की एक छाया क्रिएट हो जाना, जिसमें आपको बोलना, आपको बार बार लाइक बोलते हैं ना पीछे से विस्पर हो रहा है जैसे कि तेरे साथ गलत हो रहा है, एवरीथिंग इज़ रॉन्ग, तो मतलब तेरे साथ हमेशा गलत ही हुआ है। सो इस तरीके की एनर्जी ज़्यादा बनेगी इस साल। तो आपको ये समझना होगा कि प्रैक्टिकल वर्ल्ड में क्या सच में आपके साथ गलत हो रहा है, कहीं आप किसी को गलत तो नहीं ले रहे बिना वजह। और ये कैसे हो सकता है अगर आप अपने आप को पूजा पाठ और स्पिरिचुअल लाइफ में साधु वाली बोला, बोला, मैंने बोला ना स्पिरिचुअलिटी की ओर अगर आप ले गए तो आप नोटिस करेंगे कि आपके साथ कुछ गलत नहीं हो रहा है और माइंड क्लियर रहेगा, भगवान आपके साथ नजर आएगा। लेकिन अगर आप डेविल बन गए तो डेफिनेटली आप जो है उस शैतानी दिमाग से बहुत से लोगों को हार्म पहुंचाएंगे। मतलब ऐसा हो जाएगा कि आप अपनी प्रजा को ही जला देंगे और बाद में सोचेंगे अब राज किस पे करना है, अब तो प्रजा रही ही नहीं, अब किस पे राज करें, तो वो वाली एनर्जी बन जाएगी। इसलिए माइंड को काबू करने की ज़रूरत है और योगा डेफिनेटली आपके लिए एक बेस्ट प्रैक्टिस रहेगी इस साल के लिए। सो ये थी आपकी ओवरऑल रीडिंग। अगर आप लोगों को रीडिंग पसंद आई, आप लोग लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और उसके अलावा अन्य कोई जानकारी चाहते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल सकती है। अभी के लिए इतना ही। मैं चलती हूँ, अपना ध्यान रखें, मुस्कुराते रहें। Bye, take care, Om Sai Ram.